Marijuana is one hell of a drug. अगर यकीन नहीं होता बताऊंगा मैं क्यों मैरिजुआना क्यों बोला। अरे भैया यूट्यूब से बचने के लिए गलत बोलना पड़ता है, समझा करो यारो। तो यस, मैं चैंपियंस ऑफ द वर्ल्ड, मैं हूं 3dxchetan। आज की wwe Draft smackdown के बारे में बात करने वाले हैं। And not going to lie, अभी आधा ही पूल सेलेक्ट हुआ है और उसमें मेरे को बड़ा अच्छा लग रहा है, एक फ्रेश फीलिंग आ रही है। सबसे पहली बात इक्वालिटी वाली फीलिंग आ रही है। रिमेंबर लास्ट टाइम कैसे Draft हुआ था एक बार कि भैया तीन पिक्स लेंगे और फिर रॉ दो पिक्स लेगा, रॉ तीन पिक्स लेगा, फिर smackdown दो पिक्स लेगा। या भाई ये क्या चक्कर है? हमें हमें ये फीलिंग चाहिए ही नहीं, हमें इतनी मैथमेटिक्स आती नहीं कि अरे कौन ज़्यादा, नहीं, हमें चाहिए इक्वालिटी। आज इक्वालिटी हुई, दो दो पिक्स के साथ सेलेक्ट किया। पहले तो triple h ने जो पिक्स लिए, Roman Reigns and Cody Rhodes, मतलब Roman Reigns for SmackDown and Cody Rhodes for Raw, and not just Roman Reigns बल्कि Solo Sikoa and Paul Heyman too. I was surprised, genuinely surprised कि रोमन रेंस इस Draft में भी है। बट क्लैरिटी तब पता चली जब ये पता चला कि ये वाली जो चैंपियनशिप है रोमन रेंस के पास वो smackdown की रहेगी और वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप रॉ की हो जाएगी। Yes, let's go baby. अब आ रहे हैं ना पुराने दिन, मतलब क्या लौट आए पुराने दिन। हाँ, हमें यही वाले दिन चाहिए थे। एक्सक्लूसिव करो और एटलीस्ट एक वर्ल्ड चैंपियन रहेगा जो कि प्रेजेंट रहेगा ज़्यादातर टाइम। अच्छा, मेरे को ऐसा लग रहा है कि अगर smackdown में रोमन रेंस रहते हैं तो बेचारों को चैंपियनशिप अपॉर्चुनिटी कैसे मिलेगी लोगों को, पार्ट टाइमर you know. <laughs> भाई तो इसीलिए रॉ भी चाहेगी कि भाई फिर तो हमारा भी पार्ट नहीं, फिर smackdown चाहेगी कि रॉ वाले जो है चैंपियन वो भी पार्ट टाइमर ही रहे यार, उनको कैसे अपॉर्चुनिटी मिलेगी। बट खैर, Roman Reigns and Cody Rhodes awesome pick, of course predictable भी था कि जो भी ब्रांड अपनी फर्स्ट पिक करेगा इन दोनों में से ही पिक करने वाला है। Then दो जो पिक्स है वो बड़ी सरप्राइजिंग थी, Bianca Belair and Becky. Bianca for SmackDown, okay understandable, but Becky मतलब मेरे को लगा था चैंपियन लेंगे, बट नहीं, इनके दिमाग में ये था कि नहीं यार चैंपियन से ऊपर पहले बेकी लिंच को रखते हैं। And then I understood why, because Rhea Ripley अभी सिलेक्शन में नहीं थी, रिया रिप्ली रहेगी मंडे नाइट रॉ में, तो अल्टीमेटली रिया रिप्ली तो जा रही है मंडे नाइट रॉ के पास, which leads me to think कि कोई एक बड़ी सुपरस्टार जो है रिटेन रखने वाले smackdown वाले अगली अगली रॉ के Draft में। तो यस, देखने वाली बात होगी कि किसको लेते हैं। उसके अलावा rvd को इन्होंने प्रेजेंटर बुलाया, bro I like it, I freaking like it. और स्ट्रीट प्रॉफिट्स चुना smackdown ने, इंपीरियम चुना रॉ ने, वाह नाइस, मतलब गुंथर जो हमें रॉ देखने को मिलेगा। Then street profits smackdown में, ओ नाइस। Then तो बड़ी वाली पिक्स हो गई, smackdown में आ गए रेटेड आर सुपरस्टार एज। अरे यार फिर से पुरानी वाली वाइब्स <laughs> मत दो यार, तुम क्यों नॉस्टैल्जिया हिट करवा रहे हो बार बार। Edge on SmackDown, are you serious? You are trying to say कि रोमन वर्सेस एज फिर से हो सकता है? ठीक है, मेरे को चलेगा, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। Then rvd ने किसको पिक किया? matt riddle को फॉर रॉ। <laughs> नाइस, अब तो wwe वाले भी मजे ले रही है। अगर किसी को नहीं पता, नहीं यहाँ पे कोई नहीं बताएगा भाई, बैन हो जाएंगे यूट्यूब यूट्यूब से। मैचेस की बात भी कर लेते हैं, मैचेस भी ठीक ठाक ही थे। I mean LA Knight ने बुच को हरा दिया। अभी LA Knight जो है दोबारा से लग रहा है कि अच्छा हाँ अब ये धीरे धीरे बनेगा कुछ, है ना। ओए ऐसा लग रहा है कि अब LA Knight बनेगा कुछ जब उसने हराया अपना प्यारा बुच। <laughs> ओए, ये देख रहे हो, on the spot bro, Navjot Singh Sidhu inspired. <laughs> उसके अलावा LWO और स्ट्रीट प्रॉफिट्स और रिकोशे एंड ब्रॉन स्ट्रोमन के बीच Triple Threat Tag Match देखने को मिला, जिसमें वन थिंग I like किस तरह से लास्ट वीक का जो बॉच हुआ था, ब्रॉन स्ट्रोमन ने जो रिकोशे को उठा के फेंका था लेकिन <laughs> नीचे ही गिर गया था वो बंदा, उसको रिकॉल किया। और ये चीज़ पता आपको triple h के एरा में ही देखने को मिल सकती है कि एक not so important match, I am going to say that अभी के लिए not so important match में एक ऐसी चीज को रिकॉल करना तो एक कनेक्ट बना देता है कि हाँ यार लास्ट वीक जो है मिस्टेक हो गई थी और रिकोशे जो है अभी भी उससे उभरा नहीं है कि नहीं भाई मेरे को तुम फिर से गिरा दोगे। तो वो जो एक बॉच वाला एंगल था वो कंप्लीटली चेंज हो गया। भाई अगर ऑल एलीट wrestling ऐसे करने पे आ गई ना तो उनका पूरा एपिसोड रिकॉल में ही निकलेगा। Then अपने JBL and Teddy Long भी आए थे पिक्स लेने के लिए। JBL ने smackdown के लिए पिक किया लैशली को and the OC, yup, AJ Styles and the whole OC को भेज दिया है smackdown में। AJ Styles एक बार फिर से जाएंगे उसी जगह पे जो कि उन्होंने बनाई है, yup SmackDown. And then Bobby Lashley SmackDown में देखने, I think Bobby Lashley का ये फर्स्ट टाइम होगा ना smackdown में, एक्सक्लूसिव smackdown में, जब से उनका रिटर्न हुआ है, क्योंकि मैं तो रॉ में ही देखा है उनको। टेडी लॉन्ग ने, टेडी लॉन्ग की पिक बड़ी अजीब थी, ड्रू मैकिंटायर को तो पिक कर दिया रॉ के लिए, great choice by the way, but then the Miz को रिटेन रख लिया। अरे टेडी भैया इस हरकत के लिए तो आपको लड़ना चाहिए one on one against the Undertaker. खैर उसके, उसके बाद AJ Styles returns, yes AJ Styles का रिटर्न हो चुका है और अब हमें वो सब फालतू की चीजें नहीं करनी कि अब AJ Styles कब आएंगे, नहीं, he is back but with the OC, you know. अबे यार ये मियाँ, ये कार्ल एंडरसन, ल्यूक गैलोस, देखो मेरे को ऐसा लगता है दुनिया में पैसे से ज़्यादा दोस्ती जरूरी है, बिल्कुल ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्ती के बिना क्या ही है ज़िंदगी, और वो तो फैमिली जैसी है गैलोस और एंडरसन तो AJ Styles के लिए। बट यहाँ पे आप अलग होते तो ज़्यादा अच्छा रहे। I am just saying, I am just saying AJ Styles को हमें सिंगल्स कंपेटिटर के तौर पे लड़ते देखना है। हमें नहीं चाहिए कि आप वाइकिंग रेडर्स से लड़ रहे हो, क्या मिलेगा उससे? कुछ नहीं मिलने वाला भाई, इवन वाइकिंग रेडर्स को कुछ नहीं मिलेगा। तुम चाहे हारो जीतो किसी को फर्क नहीं पड़ने वाला। तो I really hope कि यहाँ से रिकवर करे। आज पेल तो दिया बेचारे वाइकिंग रेडर्स को, बट इसके बाद ना सामना करना पड़े तो अच्छा है। वाइकिंग रेडर्स को जल्दी Draft कर दो रॉ में भाई, सब अलग कर दो यहाँ से। उसके अलावा smackdown की दोबारा से पिक्स आती है तो उन्होंने किसको पिक किया? डैमेज कंट्रोल को and Alba Fyre and Isla Dawn, yes NXT women's tag champions को उठाया और डैमेज कंट्रोल को भी उठाया। यहाँ पर भी मेरी सेम कंप्लेन रहेगी because मैंने अपनी प्रिडिक्शन में बेली को उठा के फेंका।
ऐसे कैसे बोल रहा है, बेली को डाला था smackdown में अकेले। मैं चाहता था कि इयो स्काई और डकोटा काय रॉ में रहे, लड़ाई भी ना हो, अलग भी हो जाए, ज़्यादा बेस्ट रहेगा। लेकिन यार पूरी डैमेज कंट्रोल उठा ली इन्होंने। मैं नहीं चाहता कि ऐसे Draft हो। I hope कि रॉ जो है अब इयो स्काई और डकोटा काय को वापस खींच ले, अगर ऐसा पॉसिबल है तो। लग तो नहीं रहा है, बट यहाँ बहुत अच्छा हो सकता था अगर बेली अकेली चाहती तो मज़ा आ जाता देखने में। बेली अगर smackdown ले लेते उसे अकेली। <laughs> अरे यार आज तो भाई फुल मूड में है। <laughs> उसके अलावा रॉ ने इंडी हार्टवेल को लिया। ओ वाह, NXT women's champion, NXT women's champions को सबको एक्वायर कर लिया यार। इंडी हार्टवेल आ रही है अब रॉ में। उसी के साथ साथ Shinsuke Nakamura, yes bro thank you. SmackDown में तो लग रहा था बेचारे के ऊपर पनौती लग चुकी है, जो भी कर रहा है वो गलत ही होगा। smackdown में तो बेचारे के साथ इतना कचरा हो गया था कि अगर उसके सामने वर्ल्ड हेवीवेट चैंपियनशिप भी रख दो ना और 10-10 किलोमीटर तक कोई नहीं है तो भी वो उसे उठा नहीं पाएगा, तो भी कुछ ना कुछ हो ही जाएगा। तो अच्छा हुआ रॉ में आए हैं Shinsuke Nakamura, and we I definitely want to see कि नाकामुरा रॉ में किस तरीके से परफॉर्म करने वाले हैं। जनरली मैं भी चाहता था कि नाकामुरा रॉ में ही आए। उसके अलावा हेमन के जितने भी सेगमेंट्स थे, क्योंकि अभी bloodline की स्टोरी की तरफ भी बढ़ती है, वो भी तो उन्होंने बढ़ानी। एंड भाई क्या मस्त सेगमेंट था यार, Tonight is the Night करके जो हेमन solo sikoa को रेडी कर रहा था कि भाई ऊसोस को पीटना है, मतलब वो समोआ स्पाइक के लिए रेडी करवा रहा है हेमन। मतलब उनके वर्ड्स बड़े ऐसे होते हैं कि यार ऊसोस को लगेगा कि उनके साथ है, बट जिसको लगाना होगा पता चल जाएगा। मतलब solo sikoa को सिग्नल मिल गया कि आज के मैच में if Usos loses पीटना है दबा के ऊसोस को, एटलीस्ट ऐसा हमें दिखाई दिया। क्योंकि आज ऊसोस अगर हारते तो फिर I don't think so कि दोबारा से मौका मिलेगा। वही हुआ, WrestleMania Rematch देखने को मिला आज। Sami Zayn and Kevin Owens ने in a what a great match में रिटेन करी टाइटल्स। और उसके अलावा जो पीछे solo sikoa थे रिंग साइड में, उस, उसके ऊपर riddle ने अटैक कर दिया। That's what I was saying कि यार मैरिजुआना जो है is one hell of a drug, कुछ भी करने पे मजबूर कर देता है। riddle भैया, अगर आपको पता था, मतलब सभी को पता था कि ये बंदा जो है ऊसोस को पीटने वाला है आज, तो फिर आप ऐसे क्यों कर रहे थे? हाँ, इस बात पे मैं दाद देना चाहूँगा कि आपने बीच में अटैक किया, क्योंकि बीच में तो I think वो सैमी और ओवेंस को ही हरवाने पे तुला रहता है, क्योंकि ultimately bloodline is the priority. लेकिन अब ऊसोस हार गए हैं तो solo sikoa को पीटना था, लेकिन solo sikoa कहीं और ही है। तो आज का बड़ा अनोखे तरीके से एंडिंग हुई जो कि हम चाहते थे, क्योंकि हम ये नहीं चाहते थे कि सैमी ज़ेन और केविन ओवेंस की टाइटल जो है लूज हो, वो बहुत बेकार होता। तो वहां पर हमारा ग्रीन चेक बॉक्स आ गया कि चलो ये अच्छा हुआ। Then अभी ऊसोस पे अटैक नहीं हुआ, which is a great thing by the way, क्योंकि अब रॉ में कैसे शक्लें दिखेंगी वो देखने वाली बात होगी। एंड मैं बेट करने के लिए रेडी हूँ ऊसोस जो है रॉ में Draft होंगे, देख लेना। वरना smackdown में सिर्फ ये तीन Draft नहीं होते, smackdown में पूरी bloodline जाती और ऊसोस ऊसोस एक बार अलग Draft हो गए ना, मतलब नेक्स्ट वीक ही होंगे जो कि मेरे को लग रहा है रॉ में, तो तब जाके solo sikoa इन पर अटैक करेगा, दैट इज फॉर श्योर। और फिर वहां से स्टोरी लाइन कैसे जाए यार, ये this is why I am loving this bloodline story line, because यहाँ पर कुछ भी हो रहा है it is making sense and और सेंस बनते बनते ऐसा लग रहा है कि यार अब क्या होगा आगे, और यही इस चीज़ को स्पेशल बना रहा है। This is why I loved smackdown की आज की एंडिंग ओवरऑल, Draft की वजह से भी, Draft के अच्छे सिलेक्शन की वजह से भी, थैंक्स टू एनएक्सटी के, एनएक्सटी के भी सुपरस्टार्स आ सकते थे, बैक स्टेज का रिएक्शन दिख रहा था, अपोलो क्रूज के लिए बुरा भी लग रहा था यार बेचारा 2016 में wwe में, 2016 या 15 में आया था wwe मेन रोस्टर के अंदर, अभी देख रहे हैं 7 साल बाद तो दोबारा से वो एनएक्सटी की तरफ से, तो उसके लिए थोड़ा बुरा लग रहा था। अदरवाइज तो ओवरऑल आज की smackdown was good. I am going to say कि आज की smackdown को मैं ईजिली 4.5 आउट ऑफ 5 की रेटिंग दे सकता हूँ, बिकॉज मैचेस भी अच्छे थे, स्पेशली एंडिंग का, देन Draft जो था वो हाइप को फुलफिल किया, and thanks for showing us rvd, <laughs> है ना। तो कमेंट्स में लिखकर बताना अपनी रेटिंग्स रिगार्डिंग दिस smackdown, और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।